हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। मैं अब बनाने जा रही हूँ Kadhi Pakora. पहले आप सब बताइए आप सब कैसे हैं। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए प्लीज़। आप सबके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मैंने अभी एक बाउल में बेसन ले लिया है। उसके बाद मैं इसमें आ, मसाले मिक्स करने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने ना 2 Onion को क्रश कर लिया है। कुछ पकौड़ी में काम आ जाएंगे मेरे और कुछ मेरे कढ़ी का तड़का लगाने में काम आ जाएगी। यहाँ मैंने एक तरफ बेसन में धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और नमक, हींग, ये सब मिक्स कर लिया है। ये देखिए मैं हींग डाल रही हूँ, आप भी डालिए। उसके बाद मैं इसे पानी में का पानी डालकर पेस्ट बनाने वाली हूँ। जो मैं पेस्ट बनाऊँगी वो थोड़ा थिक रखूँगी ताकि मेरा जो कढ़ी है, कढ़ी का पकौड़ा है वो फैले नहीं, वो बहुत अच्छे से बन जाए। और ना इसमें मैं आ, सोडा भी डालने वाली हूँ। अभी आगे देखिए आप, मैं ना इसमें सोडा डालूँगी। ये मैंने क्रश करके अजवाइन और जीरे को रखा है। अजवाइन और जीरा डालते हैं ना तो healthy रहती है, मतलब पेट के लिए अच्छी होती है, नुकसान भी नहीं देती है, डाइजेशन में भी हेल्प करती है ना। अजवाइन बहुत अच्छी होती है पेट के लिए। तो देखिए मैंने अभी उसको मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसमें अनियन मिक्स कर लूँगी। ये देखिए इनमें से मैं हाफ़ अनियन मिक्स करूँगी क्योंकि मेरे को हाफ़ अनियन अपनी कढ़ी को बनाने के लिए चाहिए होगी। ये देखिए मैं अभी इसको मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से और दूसरी साइड में इसको उठा के रख दूँगी। ये देखिए मैंने सोडा बोला था ना, मैं सोडा डालने वाली हूँ, ये मैंने भी सोडा डाल लिया है। यहाँ आयरन की कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल लिया है जिससे मेरी कढ़ी मैं अपनी पकौड़ी बनाऊंगी। यहाँ दूसरे साइड मैंने chach ले लिया है, 1 लीटर के आसपास मेरा chach है। बाकी मैं 1 Cup इसमें बेसन ऐड कर रही हूँ। फिर मैं इसको विस्कर की हेल्प से विस्क कर लूँगी जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी और इसमें गुठलियाँ नहीं रहेंगी। बेसन की गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। जब ये मिक्स हो जाएगा तो मैं दूसरी साइड पकौड़ी का मेरा ऑयल रेडी हो गया, मैं उसको पकौड़ी बनाने के लिए जा रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे मेरा ऑयल रेडी है बिल्कुल पकौड़ियाँ बनाने के लिए। मैं वन बाय वन अपने सारे पकौड़ियों के बैचेस बना लूँगी क्योंकि मेरे बच्चे भी इन पकौड़ी को खाने में उनको बहुत पसंद है, वो खाते हैं। जब मैं कढ़ी बनाती हूँ तो कई बार वो पकौड़ियाँ बनी हुई खाते हैं क्योंकि मैं इसमें अनियन डालती हूँ। खाली बेसन से बनी हुई पकौड़ियाँ इतनी अच्छी नहीं लगती हैं जितनी ये वाली अच्छी लगती हैं।
देखिए मैं अभी अपने बैचेस बना, बनाने स्टार्ट कर चुकी हूँ। आप भी बनाना और अपने अनुभव मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करना कि कैसा बना है, जिस तरीके से मैं कढ़ी बना रही हूँ। आप भी वैसे घर पे अपने बना कर देखिए। ये देखिए अभी मेरा ना पकौड़ा एट्टी परसेंट हो गया है। इसको मैं अलट पलट लूँगी। ये जब सिक जाएगा मैं इसको बाहर निकाल लूँगी। उसके बाद मैं अपने कढ़ी को तड़का लगाने वाली हूँ। अभी मैं ये ऑलमोस्ट मेरा रेडी है, मैं बाहर निकाल रही हूँ। ये देखिए निकाल लिया है मैंने वन बाय वन करके सारे पकौड़ों को बाहर निकाल लिया है। बाकी के बैचेस मैं बना चुकी हूँ। ये देखिए अभी सारे बाहर आ गए। इसमें से एक्स्ट्रा ऑयल जितना भी है मैं वो निकाल चुकी थी। यहाँ मैंने हींग डाल दिए हैं तड़का के लिए। फिर मैंने मेथी सीड डाला है। उसके बाद मैंने इसमें सौंफ डाला है। मेरे घर में सौंफ डलती है कढ़ी में, आप भी डाल कर देखना, बहुत अच्छा लगने वाला है। उसके बाद मैंने जो Onion रखा था ना क्रश करके हुए, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अभी ये जब अच्छे से पिंक हो जाएगा ना सारा Onion, फिर मैं इसमें मटर मिक्स कर दूँगी। सर्दियों में ना मटर का जो हम बनाते हैं कढ़ी बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए यहाँ पे ना मैं अदरक को घिस रही हूँ। अदरक का ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और सर्दियों में हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है अदरक। हमारे यहाँ ना कढ़ी में हम लोग बहुत ज़रूर डाल के खाते हैं, क्योंकि अभी मेरे पास ना अदरक का पाउडर भी नहीं था। ड्राई जिंजर पाउडर जो होता है मैं मेरे पास नहीं था, तो मैंने ना अदरक घिस के डाल लिया, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। यहाँ मैं ना बेसिक मसाले डाल रही हूँ। धनिया पाउडर डाला है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, थोड़ा सा ही डाला है क्योंकि मैं तड़के में भी लगाने वाली हूँ कश्मीरी मिर्च पाउडर का तड़का। फिर मैंने यहाँ मटर ऐड कर दिया है। मटर ऐड करने के बाद मैं इसको प्रॉपर चलाती रहूँगी जिससे ये अच्छा हो जाएगा। अभी ना इसमें मैं करी पत्ता का ड्राई पाउडर डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास फ्रेश नहीं था तो मैंने उसको ही डाल लिया। और मैं मोस्टली ना ये रेडी करके रखती हूँ घर पे, ताकि ना कभी भी ज़रूरत हो तो मैं ऐड कर लूँ करी लीव्स को। अभी मेरा ना ये तड़का रेडी हो गया है। अभी मैं इसमें chach वाला मिक्सचर डाल रही हूँ जो मैं बेसन का पेस्ट बना के रखा था। ये देखिए मैं इसको हिलाती भी रहूँगी साथ साथ, और मैं Salt इसमें अभी नहीं डालूँगी। वन बॉयल आने के बाद मैं इसमें Salt को ऐड करूँगी। यहाँ मैंने ना Haldi powder डाल दिया है, वो मैंने अभी नहीं डाला था, अभी डाला है। जैसे जैसे मेरी कढ़ी ना बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगी तो मैं इसमें Salt भी डाल दूँगी।
पहले Salt डालते हैं तो कढ़ी फट जाती है। यहाँ मैंने दो ग्लास के आसपास इसमें पानी मिक्स किया है, क्योंकि कढ़ी जितना कड़ती है उतना अच्छा बनती है। तो उसको मैं एक से सवा घंटे के बीच का कढ़ाने वाली हूँ। ये कड़ कर के बहुत अच्छी हो जाएगी। फिर मैं इसमें पकोड़ा भी डाल दूँगी। ये देखिए मैंने ना अभी मेरा ये रेडी हो गया है। वन बॉयल आ कर के वन बॉयल रेडी हुआ तो मैंने इसमें Salt डाल दिया। आप देखोगे मैं आगे इसमें भी Salt ऐड करने वाली हूँ। उससे फिर मेरी कढ़ी पकती रहेगी। और दूसरी साइड मैंने ना जो पकौड़ियाँ बनाई थी उनको एक से दो मिनट के लिए ना हल्के गुनगुने पानी में ऐड किया था, डाल के छोड़ा था, ताकि जितना ऑयल है ना वो सारा बाहर रिलीज़ हो जाए, पकौड़ियों में बहुत ज़्यादा ऑयल ऑयल ना हो जाए, क्योंकि इतना ज़्यादा ऑयल ना हेल्थ के लिए भी सही नहीं होता है। ये देखिए यहाँ पे मेरी ना कढ़ी प्रॉपर कड़ रही है। ये देखिए पहले ना मैं आपको दिखाने लगी थी कि मेरी पकौड़ियाँ कितनी सॉफ्ट, कितनी जालीदार बनकर रेडी हो गई हैं। ये देखिए वो मैं दिखा रही हूँ कितनी स्पॉन्जी बनी है। उसके बाद मैं अपनी पकौड़ियों को डालने वाली हूँ वाटर के अंदर। देखिए गुनगुना वाटर मैंने करके रखा हुआ था, ये सारी मैंने उसमें ट्रांसफ़र कर दी। और उसके बाद मैंने ना इनको वन मतलब अच्छे से हाथ से निचोड़ के कढ़ी में डाला। यहाँ ना मैं आपको मटर चेक करके दिखा रही हूँ कि मेरी कढ़ी में जो मटर डली हैं वो भी गल करके अब रेडी हैं। यहाँ मैं सारी वन बाय वन पकौड़ियाँ डाल रही हूँ। जितना भी ऑयल होगा निकल जाएगा। मैं आपको बाद में दिखाऊंगी कि कितना ऑयल ना बाहर आ गया है। ये देखिए आप वाटर को देख रहे हैं वो कितना ऑयल बाहर है, नहीं तो ये सारा पकौड़ी में चला जाता और ऑयली ऑयली हो जाती है। यहाँ पर ना देखिए मेरी पकौड़ी कितनी अच्छे से फूल कर रेडी हो गई हैं। अभी मेरी को कढ़ी को करते हुए ना forty five to sixty minute हो चुके हैं। अभी मैं इसमें garam मसाला ऐड करने जा रही हूँ। garam मसाला ऐड करने के बाद ना मैं दूसरी साइड इसका तड़का रेडी कर रही हूँ। ये देखिए मैं यहाँ पे देसी घी के साथ ना रेडी कर रही हूँ तड़का, क्योंकि ना देसी घी का तड़का ना कढ़ी के अंदर बहुत टेस्टी लगता है। आप भी ट्राई करके देखना मेरे जैसे। सरसों के ऑयल में लगाओगे ना तो वो ऑयली ऑयली लगेगी, लेकिन देसी घी में लगाओगे ना वो बहुत टेस्ट आएगा अलग से ना। ये देखिए कश्मीरी मिर्च पाउडर ना अच्छे से भुन गया है। अभी मैं इसको ट्रांसफ़र करने वाली हूँ कढ़ी के अंदर। फिर मेरी कढ़ी का कलर आप देखकर बताना कैसे लगने वाला है कमेंट सेक्शन में।
ज़रूर से मेरे चैनल को सब सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। Thanks for watching मैं पहले ही बोल देती हूँ। देखिए, ये देखिए कढ़ी में तड़का जाने के बाद कढ़ी का कलर कितना खूबसूरत हो गया है। मन करे अभी खा लो उसको। मेरे बच्चों ने ना बहुत शोर मचा हुआ था कि उनसे सब्र नहीं हो रहा था आज, मम्मा मेरे को भी खाना है बोल रहे थे वो। मेरे यहाँ ना राइस से ही खाते हैं हम लोग, चपातियाँ नहीं बनाते हैं। सब मेरे घर में ऐसे ही खाना पसंद करते हैं, बहुत कम बनती है मेरे यहाँ। यहाँ ना धनिया पत्ता मेरे को लगा आज डालना चाहिए, विंटर्स में बहुत अच्छा आ जाता है। देखिए यहाँ मेरी थाली रेडी है, बताइए कैसा लगा।